हेलो, आज हम लोग शुरू करेंगे अजंता को और कोशिश करेंगे कि पूरा इसको एंड तक ख़त्म कर दें। तो ये शुरू होती है बौद्ध काल की चित्रकला 500 ईस्वी से 700 ईस्वी तक। बौद्ध कला का उद्गम ईसा से लगभग छः शतक पूर्व की ओर दृष्टिपात करने पर पता चलता है कि धार्मिक दृष्टि से भारत बड़ी ही डावाडोल स्थिति से गुजर रहा था तो साहित्यिक दृष्टि से यह शिशुनाग वंश की स्थिति का समय था। साहित्यिक दृष्टि से सूत्र ग्रंथों एवं दर्शन की विभिन्न शाखाओं की भूमिका का निर्माण काल और धार्मिक दृष्टि से जैन बौद्धों के उदय का समय। ब्राह्मण धर्म के अभ्युदय के लिए सूत्र ग्रंथों ने ब्राह्मण वर्णाश्रम की व्यवस्था को अत्यंत कठोर और जन सामान्य की रुचि से इतना विषम बना दिया था कि ब्राह्मण धर्म की उन्नति की जगह अवनति हुई। ब्राह्मण धर्म की तत्कालीन पुरोहितवादी प्रवृत्ति के विरोध में ही जैन और बौद्ध धर्म उदित हुए, जिनका प्रतिनिधित्व हुआ महावीर स्वामी और गौतम बुद्ध द्वारा। जैनों ने धार्मिक सुधार के कारण साहित्य के निर्माण पर ज़ोर दिया और ताड़पत्र, भोजपत्र, कागज़ एवं कपड़े पर अनेकानेक पोथियों को लिखा। इनके बीच बीच में उन्होंने सुंदर चित्र भी चित्रित किए। बौद्ध धर्म के अनुयायियों में जो वर्ग व्यापारी और धनिकों का था, उन्होंने अनेक कलापूर्ण भव्य स्तूपों एवं विहारों का निर्माण कराया, जिसके उदाहरण हमें पूरे भारतवर्ष में प्राप्त हैं। मध्य प्रदेश में सांची और भरहुत, दक्षिण में अमरावती और नागार्जुन कोंडा तथा पश्चिम में कार्ले और भाजा के चैत्यों एवं स्तूपों को हम इस प्रसंग से जोड़ा जा सकता है, मतलब जोड़ सकते हैं। भारत के उत्तर पश्चिम में इसी बौद्ध कला के यूनान और रोम की कला शैलियों का मिश्रण होने से गांधार नामक एक नवीन शैली की उत्पत्ति हुई। सांची और भरहुत के स्तूपों की गणना सबसे प्राचीन स्तूपों, चैत्यों और विहारों के अतिरिक्त बौद्ध कला की विरासत मंदिरों एवं कांस्य मूर्तियों में भी देखने को मिलती है। सारनाथ का सारनाथ का सिंह स्तंभ ये तथा मथुरा का, अरे मथुरा के, सॉरी माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे थोड़ी सी गलती हुई। सारनाथ का सिंह स्तंभ तथा रामपुरवा का पाषाण रामपुरवा का पाषाण निर्मित वृषभ मौर्यकालीन मूर्ति कला को श्रेष्ठ की श्रेष्ठ बौद्ध अभिव्यक्तियाँ हैं। परखम, पटकम, ये परखम होगा। <clears throat> पटना की यक्ष छवियाँ बीसी कोटि की हैं। कांस्य मूर्ति, कांस्यमयी मूर्ति निर्माण की परंपरा आज भी हमें भरहुत, सांची और अमरावती और नागार्जुन कोंडा में मिलती है। तक्षशिला से भी धातु की मूर्तियाँ, बौद्ध मूर्तियाँ मिली हैं। इस प्रकार बुद्ध मूर्तियों का मूर्तियों का निर्माण गुप्त काल में व्यापक स्तर पर हुआ। इनके साक्ष्य मथुरा, सारनाथ और बिहार में सुरक्षित हैं। नौवीं से बारहवीं शताब्दी तक मृण्मयी तथा पाषाणमयी और कांस्यमयी कांस्यमयी मूर्तियों का निर्माण अत्यधिक हुआ। नालंदा के मूर्ति निर्माण का रूप जावा, सुमात्रा, नेपाल, तिब्बत और बर्मा तक पहुँच गया। बौद्ध कांस्य मूर्ति दक्षिण के तंजौर में भी उपलब्ध हुई है। मूर्तिकला की अपेक्षा चित्रकला के क्षेत्र में बौद्ध कलाकारों का दूसरा ही दृष्टिकोण रहा। गुप्त काल से बौद्ध परंपरा का बौद्ध परंपरा मूर्ति निर्माण में सुरक्षित रहती आई थी और तदंतर वह स्थान चित्रकला ने ले लिया। प्रारंभ में तो बौद्ध धर्म के अनुयायियों का दृष्टिकोण कला के प्रति अच्छा नहीं था। वे कला को विलासिता का द्योतक समझते रहे। यही कारण यही कारण था कि प्राचीन बौद्ध विहारों में पुष्पालंकार को छोड़कर दूसरे विषयों पर चित्रकारी नहीं दिखाई देती है। कला के प्रति बौद्धों के इस दृष्टिकोण के बावजूद प्राचीन बौद्ध ग्रंथों तथा जातक ग्रंथों तथा महावंश आदि में चित्रकला के विषय में रुचिकर बातों का पता चलता है तो बाघ अजंता तथा नालंदा की आकृति कलाकृतियों में देखा जा सकता है। डॉक्टर मोची मोतीचंद ने बौद्ध धर्म और चित्रकला नामक शीर्षक नामक लेख में यह लिखा है कि अशोककालीन स्तंभ शीर्षों, वेदिका सूत्रों और स्तूपों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार में कला को माध्यम रूप में स्वीकार कर लिया था। डॉक्टर मोची मोतीचंद्र के अनुसार नौवीं से बारहवीं शताब्दी तक बौद्ध चित्रकला के इतिहास में कुछ सचित्र ग्रंथ हैं, जिनमें बौद्ध देवी देवता तथा बुद्ध के जीवन संबंधी चित्र हैं। ये ग्रंथ पालयुगीन हैं, जिनके नाम अष्ट अष्ट साहसिक प्रज्ञा पारमिता पंच पेंज रक्षा या पंचरक्षा होगा तथा महामयूरी गंध व्यूह आदि हैं। ये ताड़पत्री ग्रंथ हैं, उनकी पटरियों पर की गई चित्रकारी युक्त शताब्दियों की महत्वपूर्ण कला थाती है। बौद्ध कला के प्रमुख केंद्र तिब्बती इतिहासकार लामा तारानाथ ने बौद्ध चित्रकला की तीन प्रमुख शैलियों के विषय में लिखा है, देव, यक्ष और नाग। देव शैली, यह शैली मध्य देशी मगध में प्रचलित थी, जिसके संस्थापक आचार्य बिंबिसार थे, जो पांचवी छठी शताब्दी में जन्मे थे। इस केंद्र में उच्च कोटि के कलाकार थे और उनकी देव शैली के समान थी। यक्ष शैली सम्राट अशोक के शासन के काल में प्रचलित थी, जिसका केंद्र राजपूताना था और इस केंद्र के मुख्य चित्रकार आचार्य श्रृंगधर थे, जिनका जन्म मारवाड़ में सातवीं शताब्दी में हुआ था। इस केंद्र के कलाकारों ने यक्ष शैली के आरंभ यक्ष शैली के आधार पर अपनी शैली का विकास किया। नाग शैली, यह शैली प्रसिद्ध आचार्य नागार्जुन के समय तीसरी शताब्दी में रही। इसका केंद्र बंगाल था, जिसका समय सातवीं शताब्दी था। इस केंद्र के प्रमुख आचार्य धीमान और उनका पुत्र बीतपाल हुए। उन्होंने नाग शैली को लेकर अपनी शैली का निर्माण किया। इन तीन इन तीन प्रमुख केंद्रों के अतिरिक्त कश्मीर, नेपाल, बर्मा और दक्षिण भारत आदि में बौद्ध चित्रकला के अनेक केंद्र थे, जिनका समय आठवीं शताब्दी से दसवीं शताब्दी है। भित्ति चित्रण परंपरा, भारत में बौद्ध कला की महान विरासत भित्ति चित्रों के रूप में सुरक्षित है। इन भित्ति चित्रों का विस्तार भारत में सर्व सर्वत्र मिलता है। इस कलात्मक धरोहर की प्रिय लोकप्रियता भारत के उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत तथा मध्य एशिया के अनेक देशों तक पहुँची। बौद्ध कला की इस महान थाती का सम बौद्ध कला की इस महान थाती का समृद्ध केंद्र अजंता है, जो महात्मा बुद्ध के जीवन की घटनाओं तथा जातक कथाओं पर आधारित है। इन चित्रावलियों में इस काल के आरंभिक और अंतिम दोनों चरणों की कला दिखाई पड़ती है। श्रीलंका में सिगिरिया की गुफाओं में भी इस शैली का परिपक्व रूप दिखाई पड़ता है। भारत में बाघ, बादामी, सीतनवासल के चित्रों में अजंता के चित्रों की छाप है। इस प्रकार बौद्ध कला की सर्वोत्तम चित्रकृति अजंता में देखने को मिलती हैं, जिनकी विशेषताएँ संसार भर में प्रचलित है। विभिन्न विद्वानों ने अजंता की कला का अध्ययन कर इसे विश्व की कलाकृतियों के संदर्भ में देखा है और अनेक निष्कर्ष निकालते हैं कि चित्रों का मुख्य विषय बुद्ध का जीवन तथा उनके पूर्व जन्म की कथाओं का कथाओं यानी कि जातक का चित्रण है। अब आ गया अजंता। अजंता का नामकरण। अजंता नामक एक प्राचीन ग्रंथ महामुनि में अजित्या जेय नामक एक स्थान का संदर्भ है। गुफाओं में कुछ किलोमीटर दूर पर अजिष्ठा नामक गाँव ग्राम है, जिसका मूल उच्चारण अजिष्ठा है। इसी नाम के आधार पर वर्तमान में अजंता व्यवहार में आने लगा और हिंदी चरण में हिंदी उच्चारण में से अजंता पुकारा जाने लगा। संदर्भ, अजंता का संदर्भ एक और रूप में भी है। यो मैत्रेय बुद्ध भविष्य में अवतरित होने वाले बुद्ध को अजित कहा जाता है। अतः बुद्ध बुद्ध धर्म से संबंधित गुफाओं का अजंता नाम उचित रहता है। अजंता गुफा की स्थिति। अजंता के तीस गुफा मंदिर पहाड़ियों को काट कर बनाए गए हैं। अजंता की ये विश्व प्रसिद्ध गुफाएँ फरदारपुर ग्राम से छः किलोमीटर दूर हैं। यह ग्राम महाराष्ट्र राज्य के औरंगाबाद ज़िले से एक सौ एक किलोमीटर दूर है। मध्य रेलवे के जलगांव स्टेशन से पचपन किलोमीटर की दूरी पर अवस्थित है, जो बस द्वारा पूरी की जाती है। अजंता की गुफाएँ हरे श्रृंगार से आच्छादित मनोरम नीरव एकांकी घाटी में स्थित है। यह घाटी सतपुड़ा से क्रमशः सात कुंडों में गिरती हुई बघोरा नदी पहाड़ियों को काटती हुई और उसके पैरों में सांप से लौटती हुई कमान की तरह मुड़ गई है। इस नदी के घुमाव से घाटी का रूप चंद्राकार के समान बन गया है। उसकी बाईं ओर उत्तर की ओर एक मोड़ पर लगभग 250 फुट ऊँची पहाड़ी खड़ी है और इसी पहाड़ी में एक अर्धचंद्राकार पंक्ति में ये गुफाएँ काट कर बनाई गई हैं। इसी शांत और नीरवता के वातावरण को देखकर बौद्ध भिक्षुओं ने अपनी कला साधना के लिए स्थान उपयुक्त समझा होगा। अजंता की प्रत्येक गुफा में मूर्तियों स्तंभ द्वारा काट कर स्तंभ तथा द्वार काटे गए हैं और भित्तियों पर चित्रकारी की गई है। इस प्रकार अजंता की ये गुफाएँ इस प्रकार अजंता की गुफाएँ वास्तुकला, मूर्तिकला तथा चित्रकला का उत्तम संगम है। बौद्ध चीनी यात्री यू वांग च्वांग ने भी अपनी पुस्तक ट्रेवल्स इन इंडिया, ये ह्वेनसांग होंगे, ह्वेनसांग ने ये ह्वेनसांग को लिखा हुआ है युवांग च्वांग, क्योंकि इन्हीं की पुस्तक है travels of travels in India में अजंता की कलाओं की भूरी भूरी प्रशंसा की है। इसी प्रकार फाह्यान ने सन तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में इन कला मंदिरों का उल्लेख किया है। सम्राट हर्ष के समय बाणभट्ट ने गुफा चित्रों का जो वर्णन किया है वह भी अजंता के ही समान है।
अजंता की खोज अजंता की खोज और जीर्णोद्धार। लॉरेंस बिनियम के अनुसार अजंता की कला एशिया और एशिया की कला के इतिहास में उतना ही महत्वपूर्ण स्थान रखती है जितना कि यूरोप और यूरोप की कला के इतिहास में असीसी, सिएना और फ्लोरेंस की कला। असीसी जो है वो एक असीसी का गिरजाघर प्रसिद्ध है। अजंता की इतनी महत्वपूर्ण कलाकृतियाँ लगभग एक हज़ार वर्षों तक कला जगत की अनभिज्ञता का शिकार रहकर अचानक अठारह सौ उन्नीस में कैसे प्रकाश में आई, इसकी भी अजब कहानी है। यदि मद्रास सेना का एक सेवानिवृत्त सेवानिवृत्त निवृत्त अफसर इसका पता हमें ना देता तो पता नहीं कब तक और ये कला भंडार हमारे लिए बेकार भी ना होते, होकर भी ना होते। कला भंडार हमारे, सॉरी थोड़ा सा गलत हो गया। यदि मद्रास सेना का एक सेवानिवृत्त अफसर इनका पता हमें ना देता तो पता नहीं कब तक ये कला भंडार हमारे लिए होकर भी ना होते। सन अठारह सौ उन्नीस में सेना की एक टुकड़ी अजिष्ठा गाँव के पास घेरा डाले पड़ी थी। उन्हीं में से एक ब्रिटिश अफसर शिकार की टोह में अजंता के गाँव अजंता गाँव के पास पहुँच गया। अचानक उसे एक लड़के की कर्कश सी आवाज़ सुनाई पड़ी और वह तेज कदम से उस तक पहुँच गया। लड़के ने यूरोपियन साहब को देखा, पास पैसे पाने की लालसा में उसे थोड़ी दूर चलने के लिए कहा और वहाँ जाकर सामने पेड़ों के झुरमुट के बीच एक स्थान की ओर संकेत किया और बोला, साहब यह देखो चीता। परंतु आश्चर्य की बात है, वह चीता नहीं बल्कि हरी घनी हरीतिमा के बीच बैंगनी पत्थरों के खंभों के मध्य सुनहरे लाल रंग में कुछ ऐसी चीज़ थी जिसे देख कप्तान साहब उछल पड़े और तुरंत गाँव वालों से कुल्हाड़ी, भाले, ढोल तथा टार्च आदि लेकर लेकर आने के लिए बुला भेजा। इस प्रकार सदियों से भूले गुफा मंदिरों तक पहुँचने का रास्ता साफ हो गया और कला जगत व कला मर्मज्ञों के लिए बौद्ध कला की महान उपलब्धि से परिचय हो सका। यह सूचना पा यह सूचना पाकर सर्वप्रथम एक कंपनी के अंग्रेज अधिकारी विलियम्स एरिक्सन ने एक लेख तैयार किया और उसे बॉम्बे लिटरे लिटरेरी सोसाइटी में पढ़ा। बाद में 1924 में लेफ्टिनेंट जेम्स ई अलेक्जेंडर ने इन गुफाओं को देखा और रॉयल सोसाइटी लंदन को इनका परिचय भेजा, परंतु फिर भी अठारह सौ तिरालीस ईस्वी तक इन गुफाओं की ओर किसी का ध्यान नहीं गया। सन उन्नीस सौ तिरालीस में जेम्स फर्गुसन ने चार वर्षों तक अजंता के चित्रों का अध्ययन कर पहला शोध पूर्ण विवरण Royal Asiatic Society of Great Britain and Ireland की सभा में पढ़कर सुनाया। रॉयल एशियाटिक सोसाइटी के आग्रह पर ईस्ट इंडिया कंपनी के निदेशक ने तत्कालीन भारत सरकार को अजंता भित्ति चित्रों की सुरक्षा हेतु उचित कदम उठाने को कहा। सन अठारह सौ चौवालीस में ईस्ट इंडिया कंपनी के निवेदन पर इंग्लैंड की सरकार ने एक कुशल चित्रकार मेजर रॉबर्ट गिल को उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में अजंता के चित्रों की अनुकृतियाँ बनाने के लिए भेजा। सन अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह की चिंगारी के भड़कते ही मेजर गिल ने चित्रों की अनुकृतियाँ बनाने का काम छोड़ दिया। इन दस वर्षों के दौरान तीस या इससे अधिक चित्रों की अनुकृतियाँ बनकर तैयार हो चुकी थी, जिन्हें मेजर गिल ने स्वदेश इंग्लैंड भेज दिया। अजंता के चित्रों की इन अनुकृतियों को सीडी होम की क्रिस्टल पैलेस की प्रदर्शनी में प्रदर्शित किया गया, परंतु इस भवन पैलेस में भीषण आग लग जाने के कारण इनमें से पच्चीस चित्र आग में स्वाहा हो गए। केवल पाँच अनुकृति चित्र कुछ छोटे छोटे एनग्रेविंग प्रिंट मिसेस स्पीयर की एंशिएंट इंडिया नामक पुस्तक में प्रकाशित हैं। इसके पश्चात सन अठारह सौ बहत्तर से अठारह सौ छिहत्तर के मध्य sir J J school of art के तत्कालीन प्राचार्य Griffith mister John Griffith Griffiths महोदय तथा उनके शिष्यों ने सैकड़ों सुंदर प्रतिकृतियाँ बनाई, जो जो दो जिल्दों में the painting of Buddhist cave of temple of Ajanta Khandesh India शीर्षक से अठारह सौ छियानवे ईस्वी में प्रकाशित हो चुकी हैं। सन अठारह सौ चौहत्तर में इंडियन एंटिक्वेरी नाम की शोध पत्रिका में जेम्स बर्गेस का रॉक टेम्पल्स ऑफ अजंता लेख प्रकाशित हुआ। इसी समय इंडिया ऑफिस लंदन के फोटोग्राफ का सुंदर संग्रह भी डॉक्टर बर्गेस द्वारा तैयार किया गया। ये चित्रकृतियाँ सन अठारह सौ पचासी में Victoria and Albert museum museum South Kensington में प्रदर्शित की गई, परंतु दुर्भाग्यवश इस भवन में भी आग लगने से नष्ट हो गई। सन उन्नीस सौ नौ से ग्यारह के मध्य लेडी हरिंगम भारत आई और उनके पर्यवेक्षण के में सैयद अहमद मोहम्मद फजलुद्दीन नंदलाल बोस, अजित कुमार हलदर, समरेंद्र नाथ गुप्त, वेंकटप्पा लार्चर तथा ल्यूक जैसे तरुण भारतीय कलाकारों के द्वारा पुनः अजंता के चित्रों की अनुकृतियाँ तैयार कराई, जो सन उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में लंदन से पुस्तक के रूप में प्रकाशित हुई। सन उन्नीस सौ तेरह ईस्वी में विंसेंट स्मिथ व लेडी हरिंगम ने के अजंता संबंधी लेख प्रकाशित हुए। हैदराबाद के पुरातत्व विभाग के निदेशक गुलाम यजदानी ने अजंता के चित्रों की पुनः प्रतिकृतियाँ तैयार करवाई और लेख को निजाम सरकार के पुरातत्व विभाग ने चार भागों में क्रमशः उन्नीस सौ तीस, उन्नीस सौ तैंतीस, उन्नीस सौ छियालीस एवं उन्नीस सौ पचपन में प्रकाशित कराया। स्वतंत्रता के पश्चात ललित कला अकादमी दिल्ली ने यहाँ के चित्रों की रंगीन फोटोग्राफ के प्रिंट का एक छोटा पोर्टफोलियो तैयार कराया, जो कला प्रेमियों तथा अजंता की छवि पहुँचाने में सहायक सिद्ध हुआ। सन उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में यूनेस्को के द्वारा भी न्यूयॉर्क से अजंता के रंगीन चित्रों का एक संग्रह पेंटिंग ऑफ अजंता केव नाम से प्रकाशित हुआ। अजंता के भित्ति चित्रण की विधि। अजंता के चित्रों का धरातल तैयार करने के लिए सर्वप्रथम प्लास्टर की परत में खड़िया, चूना, गोबर का बारीक गारा गुफा की खुरदुरी दीवार पर लगा दिया जाता था। इस गारे को कई दिनों तक अलसी के पानी में भी भिगोकर फूलने के लिए रख दिया जाता था। कभी कभी छत में लगाने वाले गारे में धान की भूसी मिलाने का भी प्रचलन था। प्लास्टर की पहली तह पौन इंच से लेकर एक इंच तक मोटी होती थी। इसके ऊपर अंडे के छिलके की मोटाई के बराबर सफ़ेद प्लास्टर का लेप चढ़ा दिया जाता था। इस प्रकार प्रत्येक गुफा को प्लास्टर से ओपा जाता था, फिर उसके ऊपर चित्रण होता था। इससे गुफाओं की चट्टानी दीवारों के छिद्र भर जाते थे और दीवार चित्रण के लिए समतल हो जाती थी। ई वी हैवेल का मत है कि अजंता के चित्र पूर्ण हो जाने पर जब सूख जाते थे तो चित्रण में अत्यधिक प्रकाश को उभारने के लिए टेम्परा रंग से चित्रण किया जाता था, सफ़ेद मिश्रित गाढ़ा रंग। लेडी हरंगम के मतानुसार सफ़ेद प्लास्टर पर पूर्ण विवरण सहित लाल रेखांकन करने के पश्चात दो पतले गंदे रंग टेरावट गंदा सब्ज रंग खनिज रंग से कहीं कहीं लाल रंग झलकता छोड़कर अन्य रंगों की अन्य तानें लगा दी जाती थी। फिर स्थानीय रंग लगाए जाते थे। बाद में काले तथा भूरे से निश्चित सीमा रेखाएँ बना दी जाती थीं। अंत में आवश्यकता के अनुसार छाया का प्रयोग भी किया जाता था। गोलाई दर्शाने के लिए विरोधी रंग या काले रंगों के प्रयोग द्वारा आकृतियों को निश्चित रूप प्रदान किया जाता था। परंतु ग्रिफिथ ग्रिफिथ्स महोदय ने चित्र के रेखांकन में केवल लाल रंग के प्रयोग से के द्वारा रेखांकन की पद्धति का वर्णन किया है। गुफाओं का वर्णन तथा क्रम तथा सुरक्षित चित्र। अजंता की तीस गुफाएँ हैं। सब पहले उनतीस गुफाओं की एक सीढ़ी थी, लेकिन कुछ वर्ष पूर्व एक और गुफा का पता चला जिसकी क्रम संख्या पंद्रह और रखी गई, क्योंकि यह गुफा क्योंकि यह गुफा पंद्रह व चौदह व पंद्रह के मध्य अवस्थित है। अध्ययन की सुविधा हेतु अजंता की गुफाओं की गिनती पूर्व से पश्चिम की ओर की गई है, जिससे सभी विद्वान सहमत थे। इन गुफाओं में नवीं, दसवीं, उन्नीसवीं, छब्बीसवीं, तीसवीं गुफाएँ चैत्य गुफा हैं गुफाएँ हैं जहाँ पूजा उपासना होती है। शेष गुफाएँ साधुओं तथा बौद्ध भिक्षुओं के रहने का स्थान थी, यानी कि विहार गुफाएँ थी। इन गुफाओं में पहले तो चूने की सफ़ेदी में संख्या अंकित की, किंतु अब यहाँ साफ लिखी क्रम संख्या की पट्टिकाएँ टंगी हैं। पहाड़ी के एक ओर बनी करीब सौ सीढ़ियाँ चढ़कर गुफा संख्या एक तक पहुँचा जा सकता है। वर्तमान में में गुफाओं तक पहुँचना सरल हो गया है। सन अठारह सौ उन्यासी ईस्वी में गुफा मंदिरों के में सोलह गुफाओं के चित्र शेष हैं। उनमें पहली, दूसरी, चौथी, सातवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, पंद्रहवीं, सोलहवीं, सत्रहवीं, अठारहवीं, उन्नीसवीं, बीसवीं, इक्कीसवीं, बाईसवीं तथा छब्बीसवीं गुफाओं चित्रों में से अलंकृत थीं, किंतु सन उन्नीस सौ दस तक विशेष महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण चित्रों के अवशेष पहली, दूसरी, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, सोलहवीं, सत्रहवीं, उन्नीसवीं तथा इक्कीसवीं गुफाओं में ही रह गए हैं। इन नौ गुफाओं में से सत्रहवीं गुफाओं में ही सबसे अधिक चित्र प्राप्त हैं। अजंता गुफाओं का निर्माण व रचना काल। अजंता की गुफाएँ एक ही समय पर नहीं बनी, परंतु अपितु चट्टान में सुविधानुसार गुफाएँ निर्मित की गई। यहाँ पर प्राप्त एक अपूर्ण गुफा को देखने से यह पता चलता है कि गुफाएँ ऊपर से नीचे की ओर उत्खनित होती थी। सर्वप्रथम गुआच, फिर छतें, खंभे, भित्तियाँ तथा अन्य के मुख्य द्वार का निर्माण होता था। गुफाओं का को मौर्यकालीन काष्ठ भवन निर्माण के नमूने पर बनाया गया था। अनुमानतः तेरहवीं गुफा सबसे प्राचीन मानी जाती है, दो सौ ईसा पूर्व की। इसकी दीवारों पर चमकदार मौर्यकालीन पारिस है। आठवीं, बारहवीं, तेरहवीं गुफा में चित्र नहीं है, किंतु ये प्राचीन है। आठवीं, नौवीं तथा ग्यारहवीं गुफाएँ संभवतः दो सौ ईसा पूर्व से परवर्ती, क्योंकि इनमें कुछ मूर्तियाँ भी आठवीं से आठवीं से तेरहवीं गुफा की गुफा की छः गुफा तक की छह गुफाएँ प्रारंभिक हीनयान बौद्ध धर्म से संबंधित अनुमानतः दो सौ ईस्वी पूर्व से एक सौ पचास ईस्वी पूर्व से कुछ बाद तक लगभग तीन सौ पचास वर्षों के काल में अनुमानतः तैयार की गई हैं। शेष सारी गुफाएँ महायान बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। छठी और सातवीं गुफाएँ एक सौ पचास से पाँच सौ ईस्वी के मध्य की हैं। शेष अर्थात पंद्रहवीं तथा बाईसवीं और तथा उन्नीसवीं और पहली में पाँचवीं तक की गुफाएँ पाँच सौ ईस्वी में बनी है। कई गुफाएँ अधूरी हैं। जेम्स फर्गुसन के अनुसार पहली गुफा सबसे बाद में चित्रित की गई है। अजंता के भित्ति चित्रों का कालक्रम। इन गुफाओं से प्राप्त चित्र उसी समय वही चित्रित हुए हैं जिस समय इन गुफाओं का निर्माण हुआ है। सबसे प्राचीन चित्र निश्चित रूप से नवी तथा दसवीं गुफा में है। इनमें से कुछ गुफाओं के चित्र पुनः ऊपर से नीचे ऊपर से बनाए गए हैं, जिनमें पूर्व से बनाए गए चित्र ढक गए हैं। ये गुफाएँ दक्षिण के आंध्र राजाओं के संरक्षण में चित्रित की गई हैं। यद्यपि ये राजा धर्म बौद्ध धर्म के अनुयायी नहीं थे और न ही इनके प्रचार में अवरोध उत्पन्न करते थे। इनके पश्चात ऐसा प्रतीत होता है कि अगले सौ वर्षों तक अजंता में चित्र ही नहीं बने हैं। यहाँ पर अधिकांशतः चित्र चालुक्य राजाओं पाँच सौ पचास से छः सौ बयालीस तथा बरार के वाकाटक राजाओं के समय बनाए गए हैं। सोलहवीं गुफा में एक वाकाटक लेख से पता चलता है कि राजा शैव थे, इसीलिए पल्लव राजाओं के शासनकाल में चित्रकारी का कार्य इसलिए पल्लव राजाओं के काल में पल्लव राजाओं के काल में चित्रकारी का कार्य रुक गया था। सोलहवीं गुफा के एक वाकाटक लेख से पता चलता है कि ये राजा शैव थे, इसीलिए पल्लव शासक पल्लव राजाओं के शासनकाल में चित्रकारी का कार्य रुक गया था। चित्रों की सुरक्षा।
चित्रों की सुरक्षा हो गया है। देश विदेश में प्रसिद्ध अजंता के चित्र सुरक्षित नहीं रह पाए। सर्वप्रथम तो सर्वप्रथम तो हैदराबाद राज्य के निजाम ने इनकी सुरक्षा के में रुचि नहीं दिखाई। सर्वप्रथम तो हैदराबाद की सुरक्षा बाद में बाद में छोटे तबके के अधिकारियों ने इसे क्षति पहुंचाई। सुरक्षा के लिए रखा गया पदाधिकारी अजंता के भित्ति चित्रों में से उत्तम आकृतियों के सिर का सिर के भाग का प्लास्टर खंड दीवार से काट काट कर दर्शकों को धन के लोभ में भेंट करता रहा। डॉक्टर बर्ड जो मुंबई के मुंबई में पुरातत्ववेत्ता थे, ने मुंबई संग्रहालय को लाभान्वित करने की दृष्टि से इसे क्षति पहुंचाई। दूसरी ओर पक्षियों, चमगादड़ों, कबूतरों व जीव जंतुओं के घोंसले तथा साधुओं एवं साधुओं एवं अन्य महानुभावों द्वारा खाना पकाने की धुआँ आदि से भी चित्र धुंधले और काले पड़ गए और फिर आम जनता ने इसे जगह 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 खुरच डाला। सन उन्नीस सौ तीन से चार के बीच अजंता पुरातत्व विभाग के प्रमुख चित्रों के सामने जाली लगवा दी, क्योंकि यथा यथोचित सफ़ाई भी करवाई। जाली लगवा दी गई व यथोचित सफ़ाई भी कराई गई। संरक्षण हेतु एक विस्तृत योजना के अंतर्गत इटली के भित्ति चित्र विशेषज्ञों को सन 1920 से 22 ईस्वी तक बुलाकर इन चित्रों की सफ़ाई का व संरक्षण कराया गया। रासायनिक उपचार में से चित्रों को साफ़ किया गया। जहाँ तहाँ प्लास्टर की दरार पड़ गई थी, उन्हें प्लास्टर ऑफ़ पेरिस से भर दिया गया, जिसे प्लास्टर खंड दीवार से न गिरे। कहा जाता है कि सुरक्षा के नाम पर केमिकल और वार्निश के प्रयोग से चित्र सौंदर्य में ह्रास हुआ। 1908 में अजंता में क्यूरेटर की नियुक्ति हुई और फिर सन उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में भारत सरकार के पुरातत्व विभाग ने गुफा चित्रों के संरक्षण का कार्यभार अपने हाथों में संभाल लिया। आज बहुत से चित्रों को शीशों व कपड़ों के पर्दों से ढक दिया गया है ताकि बाह्य प्रकाश पुंजों चित्रों की चमक को कम न कर सके। आज से लगभग छह सौ वर्ष पूर्व की यह कला साधना के अवशेष अजंता के अभी चित्रों अभी चित्रों के रूप में सुरक्षित हैं। इनकी अनेक प्रतिलिपियाँ बनाई जा चुकी हैं। असंख्य फोटोग्राफ छपकर जनता जनता के समक्ष पहुँच चुके हैं। सन उन्नीस सौ छिहत्तर में अभी तक के शोध एवं लेखों के आधार पर अजंता म्यूरल नामक पुस्तक प्रकाशित कर दी गई है। चित्रों के विषय अलंकार अलंकारिक आलेखनों को छोड़कर अजंता बौद्ध धर्म का बौद्ध धर्म का सृजन का केंद्र था। अतः इन गुफाओं में बौद्ध धर्म के अतिरिक्त किसी अन्य धर्म से संबंधित चित्रों का समावेश नहीं हुआ। बुद्ध के उपदेश में बुद्ध के जन्म जन्मांतर की जीवन कथाओं का जातक कथाओं के अंतर्गत चित्रण हुआ। वाचस्पति गैरोला ने अपनी पुस्तक भारतीय चित्रकला में अजंता के चित्रों को तीन भागों में बांटा है। प्रथम श्रेणी कहाँ गया? प्रथम श्रेणी जिनके विविध प्रथम श्रेणी अलंकारिक जिनमें विविध आलेखन बनाए गए हैं, जैसे फूल जैसे फूल, पत्तियाँ, पुष्पों को केले, कमल दल, लताएँ, वृक्ष, पशु, पक्षी, अलौकिक अलौकिक पशु।
अलौकिक पशु कहाँ थे? अलौकिक पशु राक्षस, किन्नर, नाग, गरुड़, यक्ष, गंधर्व, अप्सराएँ आदि। द्वितीय श्रेणी रूप वैदिक रूप वैदिक। बुद्ध के दार्शनिक एवं आध्यात्मिक स्वरूप तथा पद्मपाणि, वज्रपाणि, बोधिसत्व, अवलोकितेश्वर आदि के स्वरूपों के साथ बुद्ध के जन्म से मृत्यु तक विविध पहलुओं तथा बुद्ध जन्म, माया देवी का सपना, महाभिनिष्क्रमण, संबोधि निर्माण, बुद्ध के जीवन की अलौकिक घटनाएँ प्रमुख हैं, जैसे विवाह, गृहत्याग आदि। तीसरी श्रेणी जातक कथाएँ। जातक कथाओं के चित्रों में जातकों से अनुबद्ध जातक कथाएँ अनेक ऐसी प्राचीन कथाएँ हैं जिनमें भगवान बुद्ध के जीवन से संबद्ध सर्वविदित घटनाओं का कथा रूप में निरूप निरूपण किया गया है, जैसे ब्राह्मण जातक, शिवी जातक, छंदक छदंत जातक, वेशांतर जातक, हस्ती मुख पंख सरू जातक, मृग आदि जातक कथाओं का चित्रण हुआ है। अजंता के भित्ति चित्रों में रंग। अजंता के भित्ति चित्रों में खनिज रंगों का ही प्रयोग हुआ है ताकि ये चूने के क्षारात्मक प्रभाव से अपना अस्तित्व खो न बैठे। रंगों में सफ़ेद, लाल, पीला और विभिन्न भूरे रंगों का प्रयोग हुआ है। इसके अतिरिक्त नीला, लेपिस लेपिस लाजुली, गंदे हरे, सब्ज व सब्ज टेरावट रंग है। सफ़ेद रंग पारदर्शी और चूने या खड़िया से बनाया गया है। लाल तथा भूरे खनिज रंग है और हरा एक स्थानीय पत्थर से बनाया। लेपिस लाजुली रंग फारस से आयात किया जाता था, शेष रंग स्थानीय से। गुफा संख्या नौ, नवी गुफा के चित्र। यह एक चैत्य गुफा है जो बौद्ध भिक्षुओं के उपासना स्थल के रूप में तैयार की गई थी। यद्यपि गुफा संख्या नौ की रचना ईसा पूर्व द्वितीय शताब्दी में हुई थी, यद्यपि इसमें हीनयान और महायान दोनों संप्रदायों से संबंधित चित्र हैं। इनके आधार पर यह माना जा सकता है कि इनका रचना काल तीसरी अथवा चौथी शताब्दी ईस्वी तक विस्तृत रहा। इस गुफा में एक ठोस हर्मिक हर्मिक वाला तीन छतरियों के के शीर्ष वाला पाषाण स्तूप बना। गुफा की बनावट घोड़े की नाल के समान गोलाई लिए हुए खोदी गई। इस गुफा में तेईस खंभे हैं। इस गुफा में ग्रिफिथ्स महोदय ने एक दीवार का प्लास्टर का एक बड़ा खंड पपड़ी छुड़ाकर उसके नीचे चित्र खोजा, जो चट्टान पर पार्सिलोन के समान चमकदार प्लास्टर चढ़ाकर उसके ऊपर बनाया गया है। यह चित्र एक बैठी हुई स्त्री का है, जो इस गुफा का सबसे प्राचीनतम चित्र है। स्तूप पूजा। इस गुफा का अन्य प्रसिद्ध चित्र स्तूप पूजा का है। चित्र में लगभग सोलह व्यक्तियों का एक समूह पुजारियों का एक दल स्तूप की ओर जाते हुए दर्शाया गया है। अर्धवृत्ताकार स्तूप, तोरण द्वार, पुरुषों की लट्टूदार पगड़ी जिसमें टट्टूनुमा बड़ा मोती आगे माथे पर निकलता है। पुरुषों के भारी वर्गाकार चेहरे, बड़े बड़े मोतियों की मोती मालाएँ, कान में भारी बड़े आभूषण।
हाथों पैरों में बड़े बड़े कड़े, कमर में डेढ़ गांठ लगाए हुए लटकते कमरबंद तथा फेंटे जिनमें से बाहर निकलता हुआ पेट दर्शनीय है। दाईं ओर के भाग में शहनाई, झांझ, मृदंग, शहनाई बजाते हुए वादक चित्रित है। यह चित्र किसी राजा अथवा श्रेष्ठी द्वारा चैत्य को बनवाकर संघ को भेंट देने के समारोह की घटना का चित्र प्रस्तुत किया गया है। नागपुरुष इस चित्र, इस गुफा के भीतरी भाग पर दाईं और खिड़की के ऊपर पर्वत कंदरा पर एक वृक्ष की छांव में दो नाग पुरुष बैठे हुए चित्रित है। नाग राजा को प्रजा के लोगों की बातें सुनते दर्शाया गया है। उड़ती हुई अप्सराएँ चित्र में गति का बोध कराती हैं। पशु को खदेड़ते चरवाहे। इस गुफा की एक अन्य भित्ति पर पशु को खदेड़ते चरवाहे अंकित किए गए हैं। यहाँ पशु की चंचलता एवं गति का रेखाओं द्वारा सुंदर अंकन है। इन चित्रों की अपनी विशेषताएँ हैं जो इनको गुप्तकालीन चित्रों से पृथक कर देती हैं। उदाहरणार्थ उदाहरणार्थ इन चित्रों में कुल चार रंगों का ही प्रयोग है, जिनमें काला, पीला, हरा तथा हिरौंजी है। सभी आकृतियों के चेहरे एवं मुद्राएँ एक जैसी हैं। भाव भंगिमा भाव भंगिमा का अभाव है। आँखें भाव शून्य चित्रों में बाह्य रेखाएँ काले रंग से बनी है। यहाँ अनेक प्रकार के वृक्ष और उनमें अलग अलग ढंग से पत्तियाँ बनाई गई हैं और अलग अलग फूलों एवं फलों का अंकन इनको चित्रित करने में चित्रकार ने अपनी सूक्ष्म निरीक्षण शक्ति का परिचय दिया है। पशु पक्षियों का चित्रण रीतिबद्ध ढंग से हुआ है। यहाँ स्तंभों पर बुद्ध आकृतियाँ चित्रित की गई हैं। भित्तियों पर चरवाहों के दृश्य भी बनाए गए हैं। हमने गुफा संख्या नौ तक पढ़ लिया है। अगला भाग, आगे का भाग नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे। Thank you.